तो यहाँ शो दैट बेटा A vector A minus vector B cross product vector A plus vector B equal to इतना मुझे प्रूफ करना है। तो सबसे पहले हम L H L L H S को लेते हैं बेटा। तो यहाँ पे क्या है, vector A minus vector B cross vector A plus vector B, यही है बेटा। तो हम यहाँ पर कौन, यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी यूज करेंगे बेटा। तो अकॉर्डिंग टू डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी तो हम यहाँ पे ये कर सकते हैं कि ए को इसके साथ मल्टीप्लाई कर सकते हैं बेटा। तो vector A minus vector B को हम क्या कर सकते हैं, ए के साथ क्रॉस प्रोडक्ट कर सकते हैं। तो वेक्टर ए प्लस यहाँ पर vector A minus vector B, अब क्रॉस प्रोडक्ट वेक्टर बी, मतलब हम बी को इनके साथ फिर ए को इसके साथ हम क्रॉस प्रोडक्ट कर सकते हैं बेटा, ठीक है, एडिशन के साथ अकॉर्डिंग टू डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी। तो अब हम क्या करेंगे, फिर अगेन डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी लगाएंगे, इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, vector A cross vector A, यही होगा बेटा, इसके साथ होगा। फिर minus vector A vector B को क्रॉस वेक्टर ए हो जाएगा, plus vector A cross vector B minus vector B cross vector B, यही होता है बेटा। अब यहाँ पे कंसेप्ट है कि जो सेम वेक्टर सेम के साथ होता है क्रॉस प्रोडक्ट जीरो होता है। अगर मैं बात करूं कि जैसे मान लो बोला कि मैंने P cross P, तो इसकी प्रोडक्ट क्या होगा, जीरो होगा, मतलब सेम के साथ प्रोडक्ट क्रॉस प्रोडक्ट होगा तो जीरो होगा। तो ये क्या हो गया, जीरो हो गया। यहाँ पर क्या हो गया, माइनस बी क्रॉस ए हो गया और यहाँ पे प्लस ए क्रॉस बी हो गया और माइनस जीरो हो गया। ये भी जीरो हो गया, ये भी जीरो हो गया। तो अब ध्यान से देखो बेटा, अगर हम बात करते हैं तो अब यहाँ पर अब हम इसको चेंज कर सकते हैं। अब हम माइनस बी क्रॉस ए है तो हम इसको चाहें तो क्रॉस प्रोडक्ट चेंज कर सकते हैं, ए क्रॉस बी बोल सकते हैं, ठीक है, A cross B plus A cross B already है, ठीक है। अब यहाँ पर ए क्रॉस बी और ए क्रॉस बी हो गया, ठीक है, क्योंकि जब हम क्रॉस प्रोडक्ट चेंज करते हैं तो, तो साइन क्या होता है, चेंज हो जाता है बेटा, ठीक है। अब हमें यहाँ क्या लिख सकते हैं, यहाँ पे हम लिख सकते हैं कि अब इसको फिर अगेन अगर हम डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी लगा दें तो क्या होगा, टू ए क्रॉस बी हम बोल सकते हैं, और यही तो हमें आर एच एस में प्रूफ करना है, ठीक है, यही हमारा आंसर होगा।
इससे आसान सॉल्यूशन और कहीं नहीं।